के मुताबिक जीने के अधिकार की बात कही जा रही है। समर्थन करने वालों का कहना है कि उनकी जंग चलती रहेगी।
आज उच्चतम न्यायालय ने जो फैसला दिया, जो भारतीय संस्कृति, सभ्यता, परंपरा, मूल्य और हमारी सामाजिक संरचना की पूरी पृष्ठभूमि में देखें तो ये एक ऐतिहासिक फैसला है। इससे पूरे करोड़ों करोड़ों लोग पूरी दुनिया में जो बसे हैं भारतीय, उन लोगों में हर्ष की लहर दौड़ गई है। आखिर हमारी परंपराओं का, हमारे मूल्यों का सम्मान हुआ।
I'm glad that you agree uh, that it's a heartbreaking verdict of the Supreme Court. Uh, totally share the sentiment. Um, we were hoping that, uh, you know, today we will take many more uh, steps, you know, after the High Court judgment, but that has not happened. So it's a, it's a, it's a, we have to actually go through the judgment and then weigh in our legal options.
वहीं कानून मंत्री कपिल सिब्बल ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने कानून के मुताबिक फैसला दिया है और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर टिप्पणी ठीक नहीं है। वहीं कांग्रेस के दूसरे नेता समेत जनता दल यूनाइटेड और टीएमसी के नेता इस फैसले पर निराश हैं।
The Supreme Court is the final arbiter, as I said to you, on the validity of a law, and the opinion of the Supreme Court um, uh, must be respected by government. Government is the legislature is the final arbiter of what that law should be. I am not going to, uh, you know, extend my comment beyond.
Appropriate steps should be taken to ensure that all Indians are treated equally, even those with a different sexual preference.
हमको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो जजमेंट है ये रिग्रेसिव है। इस सुप्रीम कोर्ट को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए।
Uh, at a personal level, a huge disappointment because in uh, in 2006 uh, there was a letter written uh, which was signed by Amartya Sen, Vikram Seth, uh, Shyam Benegal. Uh, even I signed that letter. So I'm very disappointed in this liberal world we live in today.
तो यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का यही कहना है कि वो इस फैसले से काफ़ी डिसअपॉइंटेड है। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। उगम जी से मेरा सवाल, उगम जी, आप धर्म की आपने बात कही कि हमारे धर्म में नहीं है और देखा जाए तो अब ये धर्म समलैंगिक संबंधों के आड़े आ रहा है, तो बदलाव हम कहते देखते आए हैं हमारे समाज में, हमारे रीति रिवाजों में काफ़ी बदलाव आते रहे हैं, तो क्यों ना इसको भी एक बदलाव के तौर पर अपनाया जाए?
नहीं, ये ये नहीं हो सकता है। ये हमारे परंपरा भारत देश के नहीं है।
जी,
हमारा भारत देश के नहीं है, ऋषि मुनियों में यही संदेश है। और सतयुग की बात करें हम तो सतयुग ने, सतयुग में जो लग्न हुआ है वहाँ भी नर नारी बताया है। त्रेता युग में जो शादियाँ कहीं कहीं हुई है वहाँ हर जगह पे भगवान के साथ जोड़ा गया है। राम सीता का लग्न हुआ, शंकर पार्वती का लग्न हुआ, अन्य भगवानों का जीवन चित्र देखने जाओ।
लेकिन उगम जी, अगर जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये भारत की रीति नहीं है, लेकिन आज जो बहुत सारी चीजें हैं वो भारत के बाहर की आई हुई हैं, जिस तरह से गूगल की बात कर ले, आधुनिकता की बात कर ले, फेसबुक वगैरह की बात कर ले, ये सब बाहर से आई हुई हैं, तो ये भी चीज अगर बाहर से आई है, अगर हम बाकी सबको अपना सकते हैं तो इसे क्यों नहीं?
नहीं, ये मेरा कहना नहीं है, ऐसी ऐसी बातों में हम धन्यवाद देते हैं।
जी।
लेकिन हमारा जो मानव सिद्धांत, धर्म का सिद्धांत, ऋषियों की संतों की परंपरा का सिद्धांत, उसको जहाँ कुछ हानि पहुँचती है उस उसे हम याद दिलाते हैं कि ये अपना जो कोर्ट का फैसला आया वो बराबर उचित है और उसका स्वागत हमारा संत समाज करते
जी। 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 जी।
उगम जी एक चीज
हैं।
जी।
बताइए कि मान लीजिए उगम जी आप कहना है कोर्ट का फैसला उचित है, पार्लियामेंट ने एक नया कानून बना दिया, संशोधन कर दिया, तब आप क्या कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला उचित था या अनुचित?
जी।
उन्होंने कह दिया, मान लीजिए पार्लियामेंट में एक कानून होता है, उसमें आईपीसी की 377 धारा 377 में संशोधन हो जाता है और तब वो अपराध नहीं रह जाता, तब आप क्या कहेंगे बाबा जी?
जी।
नहीं, बात ऐसी है कि फिर तो वही समझना है कि ये लोग धर्म को भूल रहे हैं।
जी।
पहले हमारा धर्म है, मानव समाज में धर्म धर्म से अधिक आगे है ही नहीं कुछ। तो धर्म को साथ में लेकर यदि कोई काम करता है, कार्य होता है, वो सही है। बाकी ये धर्म के सिद्धांत जो विरुद्ध हो रहा है वो अच्छा नहीं है।
जी Ruzan जी, आप, आप क्या कहेंगी धर्म?
मुझे ये कहना है कि ये जो अपने वो धर्म का जो झंडा गाड़ के बैठे आजकल, तो अपने जो दूसरे धर्म गुरु के भी जो हमने देखे हैं सब लीला है, तो वो उसमें let us not get into that controversy right now.
जी। Ji.
But मुझे अभी ये भी कहना है कि ये तो, ये तो आने ही वाला है कि भाई it has to be, uh, वो लीगलाइज्ड।
जी।
अब सेकंड स्टेप आप लोग ये भी तैयार रहना कि अब इसके बाद सेकंड स्टेप आने वाला है कि like live in relation legalise हो गया है, इस तरह इनके जो वेडिंग होंगे, शादियां होंगी, वो भी जैसे कि दूसरे कंट्रीज में लीगलाइज हो गई है।
जी, जी। जी।
दूसरी खास मैडम आपको मुझे बात करनी थी कि ये जो, ये जो homosexuality, lesbian, gay, transgender, bisexual, ये हम कुछ फॉरेन से या विदेश से नहीं लाए हैं मैडम, ये सेक्सुअल ओरिएंटेशन है, आप समझो।
जी। जी। जी।
हम कुछ वहां देखा और हमने चालू किया, ऐसा नहीं है वो, क्योंकि it's something जो अंदर से निकलता है, आप समझिए।
जी।
किसी को देख के हमको नहीं होगा कि वो लड़का लड़का करेगा तो हमको नहीं होगा कि हम, हम भी लड़की लड़की या लड़का लड़का कर ले, it is इनसाइड।
जी, लेकिन जिस तरह से कुछ लोग भा-, यही कहते हैं कि बाहर से आई हुई चीजें हैं।
तो ये कोई फॉरेन से नहीं आता है, आप समझिए। इसलिए let us not confuse it कि ये विदेशी परंपरा है।
जी।
मैंने पहले भी कहा है ये हिंदुस्तान में भी हुआ और हमें, हमें इतनी जिगर होनी चाहिए ये फेस करने के लिए।
और ये केवल शहर का नहीं, गांव में भी ऐसे को देखने को
जी।
तो ये तो फैक्ट है ना, तो हम, हम क्यों उसको धर्म के नाम पे रट्टा लेते हैं और, और गुरुजी तो बताते कि जो नहीं करेंगे वो सब अधर्मिस्ट हो जाएंगे।
मिलता है ऐसा। जी
ये सब, ये this is not it, ये, ये, ये this is not the age when we talk of all this things.
ji.
We should in fact as a, नहीं, नहीं, मुझे ये खास कहना है कि अगर हम इसको लीगलाइज करते हैं, अगर हम उनको इक्वल राइट्स देते हैं, हमें ज्यादातर हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है बहुत बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हमने
जी, धर्म की बात आ रही है। जी उगम जी से मेरा ये सवाल है कि समय-समय पर धर्म में भी बदलाव होते रहे हैं, लेकिन क्या इस बात को लेकर बदलाव नहीं हो सकता? क्या इस बात को लेकर कुछ रास्ता नहीं निकाला जाता?
धर्म के धर्म के बदलाव में देखो, कोई भी कोई भी युग में धर्म का बदलाव कभी हुआ नहीं है, ना होगा। ये सनातन धर्म अखंड है, अखंड रहेगा, लेकिन इनके मानने वाले और नहीं मानने वाले ये लोग जो कुछ करते हैं वो दूसरी बात है।
जी।
और हम यहाँ खड़ा रहे कि ये जो फैसला आया हुआ है वो फैसलों को अधिक कोई स्वीकार नहीं करते हैं, तो समझो मानव समाज में एक बड़ा प्रदूषण पैदा हो जाएगा और जगत कहाँ जिंदा रहेगी।
जी चलिए, यानी हम्म हम्म जी चलिए, यानी कि मानव जगत में प्रदूषण पैदा हो जाएगा, ये कहना है उगम दास जी का।
जगत का निर्माण नारी से हुआ है।
लेकिन सबकी अपनी अपनी राय है। जो समलैंगिक लोग हैं उनके अंदर निराशा है आज के इस कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से। कानून की बात कही जा रही है, कानून अपनी तौर तरीके से आगे बढ़ेगा। जो गेंद है सुप्रीम कोर्ट ने वो संसद के पाले में डाल दी। अब देखना होगा कि आगे क्या चलता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो अब मामला ये आगे कहां तक जाएगा ये देखने वाली बात होगी। सरकार के सामने कह सकते हैं एक बड़ी चुनौती है कि अब वो इस मामले को आगे किस दिशा में लेके जाती है और किस तरह से आगे स्टेप्स उठाती है। लेकिन फिलहाल हमारे इस खास पेशकश आज का मुद्दा में इतना ही। दीजिए जाने की इजाजत। नमस्कार।